नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Uttarakhand knowledge में। और आज हम फिर से काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं जो कि पंचायती राज से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कुछ। तो इस वीडियो में हम देखेंगे पंचायती राज से संबंधित सभी क्वेश्चन आंसर जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। हर क्वेश्चन में एक ना आधा क्वेश्चन तो जरूर आता है हर हर एग्जाम में। तो बिना वक्त गए हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है, पंचायत के चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा किया जाता है? तो पंचायत राज का जो चुनाव होता है उसका निर्णय कौन कराता है? तो, तो उसका निर्णय जो करता है वह राज्य सरकार करती है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंचायती राज का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो पंचायत राज का मुख्य उद्देश्य जनता को विकास मूलक प्रशासन में भागीदारी योग्य बनाना है, यानी कि जनता का विकास मूलक प्रशासन में भागीदारी योग्य बनाना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तिहत्तरवां संविधान संशोधन किससे संबंधित था? तो तिहत्तरवां जो संविधान संशोधन है वह पंचायती राज प्रणाली से संबंधित था। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम कि भारत में पंचायत राज अधिनियम कब लागू हुआ? ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि भारत में पंचायत राज अधिनियम कब लागू हुआ? तो यह हुआ था 24 अप्रैल सन उन्नीस सौ तिरानवे। 24 अप्रैल सन उन्नीस सौ तिरानवे को भारत में पंचायत राज अधिनियम लागू हुआ। इससे अगला क्वेश्चन देखते हैं, संविधान के किस भाग में ग्राम पंचायत की स्थापना की बात कही गई है? तो वह भाग चार में कही गई है कि संविधान के किस भाग में ग्राम पंचायत की स्थापना की बात कही गई है, तो वह भाग चार में कही गई है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में किसके अंतर्गत पंचायत राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो भारत में किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो वह नीति निर्देशक सिद्धांत के तहत की गई है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंचायत राज क्या प्रदान करता है? तो पंचायती राज स्थानीय स्तर पर लोकतांत्रिक प्रशासन प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, यदि पंचायत भंग होती है तो कितनी अवधि के अंदर निर्वाचन होना अनिवार्य है? यदि पंचायत भंग होती है तो कितनी अवधि के अंतर्गत, यानी कितने अवधि के अंदर निर्वाचन होना अनिवार्य है? तो वह छः माह के अंदर होना अनिवार्य है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, भारत के पंचायती राज व्यवस्था का वास्तुकार किसे कहा जाता है? यानी कि भारत के जो पंचायती राज व्यवस्था है उसका वास्तुकारक किसे कहा जाता है? तो वह कहा जाता है बी आर मेहता को। बी आर मेहता ही लिखा हुआ, थोड़ी टाइपिंग में गड़बड़ी हो गई थी तो इसलिए इसका नाम आप सही करके नोट कर लीजिएगा, बी आर मेहता।
अगला क्वेश्चन देखते हैं हम कि सही मायने में भारतीय स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? यानी कि सही मायने में जो भारतीय स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है वह लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। आगे देखते हैं हम, पंचायती समिति का गठन किस स्तर पर होता है? यानी कि पंचायती, यानी कि जो पंचायत समिति है उसका गठन किस स्तर पर होता है? तो पंचायती समिति का गठन प्रखंड स्तर पर होता है, प्रखंड स्तर पर इसका गठन होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम कि किस संवैधानिक संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? तो किस संवैधानिक संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? तो वह तिहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत इन्हें संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसार पंचायती राज संस्था का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? यानी कि जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन है उसके अनुसार पंचायती राज संस्था का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो वह पाँच वर्ष का होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, इसमें लिखा है कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसार पंचायती राज संस्थाओं के अध्यक्ष के कम से कम कितने पद महिलाओं के लिए आरक्षित है? यानी कि जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन है उसके अनुसार पंचायती राज संस्थाओं के अध्यक्ष के कम से कम कितने पद महिलाओं के लिए आरक्षित है? तो वह एक तिहाई, एक तिहाई मतलब कि उसमें आरक्षण है, आरक्षित है इनके महिलाओं के लिए। तो पंचायती राज प्रथम कहाँ परिवर्तित किया गया? तो पंचायती राज जो प्रथम कहाँ परिवर्तित किया गया? तो वह राजस्थान के अंदर किया गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम कि भारत में सबसे पहले राजस्थान में पंचायती राज की स्थापना कब हुई? तो भारत में जो सबसे पहले जो पंचायती राज की स्थापना हुई थी वह राजस्थान में हुई थी और वह कब हुई थी? सन 1959 यानी कि उन्नीस सौ उनसठ में। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत सर्वप्रथम किस जिले से की गई? तो किस जिले से की गई थी राजस्थान में जो पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत? तो वह नागौर में की गई थी और वह कब की गई थी? वह की गई थी उन्नीस सौ उनसठ में। आगे देखते हैं हम, भारत में पंचायती राज व्यवस्था राजस्थान के बाद किस राज्य में प्रारंभ हुई? यानी कि जो भारत में सबसे पहले जो पंचायत राज शुरुआत हुई थी वह राजस्थान के नागौर से हुई थी, सन उन्नीस सौ उनसठ में हुई थी, तो उसके बाद आंध्र प्रदेश में हुई थी।
आगे देखते हैं हम, अशोक मेहता समिति किससे संबंधित है? तो अशोक मेहता जो समिति है वह पंचायत राज से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, अशोक मेहता समिति ने पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत कितने सदस्यीय ढांचे के स्थापना की सलाह दी? तो वह दो दो ढांचे की सलाह दी थी। आगे देखते हैं हम, अशोक मेहता समिति ने किन दो स्तरों की बात की है? तो वह मंडलीय पंचायत और जिला परिषद की बात की गई है अशोक मेहता समिति ने। दो ढांचे की बात की है ना, तो वह दो ढांचे है, मंडलीय पंचायत और जिला परिषद। तो अगला क्वेश्चन है हमारा 1977 में पंचायती राज व्यवस्था की समीक्षा के लिए गठित समिति की अध्यक्षता किसने की थी? तो वह अशोक मेहता समिति ने की थी। तो इससे अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज संस्था, संस्थाओं के उच्चतम स्तर पर कौन होता है? तो पंचायती राज संस्थाओं के जो उच्च स्तर पर होता है वह जिला परिषद होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, पंचायती राज संस्थाओं के निम्नतर स्तर पर कौन होता है? तो निम्नतर यानी कि जो निम्न स्तर पर होता है वह ग्राम पंचायत यानी कि ग्राम सभा एवं पंचायत होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम कि ग्राम पंचायत का निर्वाचन कराना किस पर निर्भर करता है? तो ग्राम पंचायत को जो निर्वाचन कराना जो निर्भर करता है वह राज्य सरकार सरकार पर करता है। पंचायती राज की आधारशिला क्या है? तो पंचायती राज की आधारशिला ग्राम सभा ग्राम सभा है, क्योंकि ग्राम सभा से ही आगे जो ब्लॉक स्तर पर बनेगा फिर जिला परिषद बनेगा। अगला क्वेश्चन हमारा, पंचायती राज व्यवस्था में स्थानीय स्वशासन की व्यवस्था कैसे होती है? तो वह ग्राम के ग्राम होती है सबसे पहले, फिर ब्लॉक होता है, फिर जिला स्तर पर होती है, इनकी तीन स्तरीय संरचना होती है पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत। तो आगे देखते हैं हम कि खंड स्तर पर पंचायती यानी कि खंड स्तर पर पंचायत समिति क्या होती है? तो प्रशासनिक प्राधिकरण होती है। तो आगे क्वेश्चन है हमारा, यानी कि प्राय पंचायत समिति में कितने प्रकार के सदस्य होते हैं? तो तीन प्रकार के सदस्य होते हैं, यानी कि प्राय यानी कि जो पंचायत है उसके अंतर्गत तीन प्रकार के सदस्य होते हैं। पदेन सदस्य होता है, सहयोगी सदस्य होता होता है, एक सहयोजित सदस्य होता है। अगला क्वेश्चन हमारा, पंचायती राज किस सूची में शामिल यानी कि सम्मिलित है? तो वह राज्य सूची के अंतर्गत है। पंचायती राज किस सूची में है? तो राज्य सूची में है। तो पंचायतों द्वारा कौन सा कर वसूल किया जाता है? तो पंचायतों द्वारा स्थानीय मेलों पर लगने वाला कर वसूल किया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा, पंचायती स्तर पर राज्य सरकार का प्रतिनिधित्व कौन करता है? तो पंचायती स्तर पर कौन करता है? तो पंचायत सेवक करते हैं। क्या माध्यमिक शिक्षा पंचायती राज के कार्य क्षेत्र के अंतर्गत आती है? तो वह नहीं आती है।
जो माध्यमिक शिक्षा पंचायत है तो वह कार्य क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आती। अगला क्वेश्चन हमारा, पंचायत समिति के सदस्य किसके द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं? तो पंचायत समिति के जो सदस्य होते हैं, प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा ही निर्वाचित किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज संस्थाओं अपनी निधि हेतु किस पर निर्भर करती है? तो वह सरकार द्वारा दिए गए, दिए जाने वाले अनुदान पर निर्भर करती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम कि ग्राम पंचायतों की आय का स्रोत क्या होता है? तो ग्राम पंचायत की आय का स्रोत मेले एवं बाजार पर कर लगने वाला कर होता है। अगला क्वेश्चन है, कौन पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं एवं निम्न वर्गों के अधीन प्रतिनिधित्व के समर्थक थे? तो राजीव गांधी थे। इनकी क्वेश्चन हमारा, कौन पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं एवं निम्न वर्गों के अधिक प्रतिनिधित्व के समर्थक थे? यानी कि जो हमारे राजीव गांधी वह महिलाओं को अधिक वो चाहते थे, यानी कि पंचायत राज में आए। तो आगे देखते हैं। तो वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब की हमारा चैनल जरूर कीजिएगा। तो thanks for watching this video.